नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज आपके लिए आईएफबी का CONVECTION MICROWAVE OVEN का Demo लेकर के आई हूँ, जिसका मॉडल नंबर 30FRC2 है। मीन्स ये 30 लीटर वाला Microwave है। देखिए, इसका बॉक्स इस तरह का है। आपको सभी साइड से दिखाती हूँ। ऊपर में ऐसा है जिसमें सेवन पॉइंट्स दिए हुए हैं, जैसे मल्टीपल पावर लेवल से कुकिंग एंड सिग्नल तक है। साथ में एक ओनर मैनुअल दिया हुआ है। एक बार अच्छी तरह से इसको पढ़ लें। इस मैनुअल के पेज नंबर सेवन में सभी पार्ट के नेम्स दिए हुए हैं और पेज नंबर एट पर कंट्रोल पैनल का डिटेल दिया हुआ है। इस मैनुअल में थर्टी नाइन पेज दिए हुए हैं और चार पेज एक्स्ट्रा है। इस बुकलेट को आप संभाल करके रखें, काफ़ी यूज़फुल मैनुअल है। पेज नंबर फिफ्टीन से पेज नंबर ट्वेंटी थ्री तक रेसिपीज़ दी हुई हैं, लगभग साठ रेसिपी दी हुई है। इसके साथ दो बोरोसिल का बाउल मिला है। बड़ा बाउल आधा लीटर का है और छोटा बाउल 350 ml का है, जिसे हम Microwave में यूज़ करते हैं। एक रोलर रिंग है जिस पर ग्लास टर्न टेबल रोल करता है। एक नॉन स्टिक बेकिंग ट्रे है जिसमें स्टैंड लगा हुआ है। दो तरह के मेटल रैक हैं, छोटा वाला और बड़ा वाला। ये हैंडल है जो टोंग जैसा काम करता है और ये वाला रॉड है जिस पर हम तंदूरी बनाते हैं। इस रॉड में मैंने पनीर टिक्का बनाया है। इसकी रेसिपी बहुत ही जल्दी आ जाएगी, चैनल पर बने रहिए। ओवन का डोर हम बहुत केयरफुली खोलते हैं। इसे सपोर्ट के साथ खोलें, इस तरह से खींच करके खोलें ना, बस इसे हल्के हाथ से सपोर्ट करें अंगूठे से और तब खोलें। इस रिंग को सेंटर पे रखें, इसके ऊपर ग्लास रख दें और इसे एक बार घुमा लें जिससे ये सेट हो जाता है। इसके ऊपर भी हम रेसिपी बनाते हैं जो ये घूमता है। अब इसके कंट्रोल पैनल को फोकस करते हैं जो कि पेज नंबर एट पर मैनुअल में लिखा हुआ है।
इस तरह का कंट्रोल पैनल है। ऊपर में एक्सट्रीम लेफ़्ट साइड में बेवरेजेस लिखा हुआ है और नीचे में एक्सट्रीम राइट साइड में स्टॉप और रीसेट बटन है। Microwave के ऊपर में इस तरह से सारे रेसिपीज़ दी हुई है, beverages, popcorn, rice, cake, pizza और कुकीज़ एंड बारबेक्यू। जब हम Microwave यूज़ करते हैं तो ऊपर में जो वेंटिलेटर दिया हुआ है इसको कवर ना करें। जब आप Microwave को यूज़ नहीं करते हैं तो आप इसे ढक लें और यूज़ करने वक्त कवर को हटा दें। इस साइड वारंटी को रजिस्टर कर सकते हैं। जो इस पे मेंशन है उस पे आप वारंटी को एक्टिवेट कर सकते हैं। अब आपको पीछे का पार्ट दिखाती हूँ। इसका पावर पॉइंट अच्छा होना चाहिए, लूज ना रखें। बैक साइड आपको दिखाती हूँ। इस साइड दो प्लास्टिक का एसेसरीज़ है जिसे वॉल में चिपकने नहीं देता है और वॉल से डिस्टेंस बना करके रखता है। आपने नोटिस किया होगा, नीचे साइड में देखिए ये वाला है और ऊपर साइड में लेफ़्ट साइड वायर के पास ऐसा है जो दीवार से सटने से हमें बचाता है। कंट्रोल पैनल को अच्छी तरह से दिखाने के लिए मैंने कैमरा को घुमा दिया है। आप अपने फ़ोन को घुमा दें जिससे ये क्लियरली दिखेगा। कुछ इस तरह से। ऊपर में Rotisserie Convection है, उसके नीचे उसके नीचे क्विक कुक बटन्स है, beverages, popcorn, rice, cookies, pizza, cake, barbecue, wet defrost और रीहीट। उसके बाद नंबर पैड्स है जिससे हम क्लॉक, कुकिंग टाइम और टेम्परेचर एसेट्रा फिक्स कर सकते हैं। उसके नीचे Microwave पावर लेवल है। इन सभी बटन का यूज़ कैसे करते हैं इसे मैं बताती हूँ। फर्स्ट टाइम आप इसे यूज़ करेंगे तो थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन लगातार हैबिट में आप इसे यूज़ करें तो आपकी हैबिट अच्छी बन जाएगी और आपको अच्छी तरह से समझ में भी आएगा और आसान भी लगेगा। आइए देखिए इस कंट्रोल पैनल को यूज़ कैसे करते हैं। सबसे पहले बेवरेजेस लेफ़्ट साइड में इस बटन को दबाएंगे। इसमें एक से तीन कप रख सकते हैं। बेवरेज को जब हम सिलेक्ट कर लेते हैं तो हम उसके बाद स्टार्ट बटन दबा देंगे और इसको कैंसिल करना है तो स्टॉप बटन दबाएंगे, जिससे हम पॉपकॉर्न को सिलेक्ट कर सकते हैं। जब हम एक प्रोग्राम सेट करते हैं तो उसे प्रेस करें, फिर आप स्टार्ट बटन को प्रेस कर लें और उस प्रोग्राम को जिसे हम सिलेक्ट किया है उसे कैंसिल करना है, स्टॉप बटन दबाएं। फिर नेक्स्ट प्रोग्राम को सेट करें, जैसे मैंने Rice पे हाथ रखा है। डेढ़ सौ से तीन सौ ग्राम तक इसमें पका सकते हैं। जब सिलेक्ट कर ले तो स्टार्ट बटन दबाएं, फिर कैंसिल बटन दबा दें। इसमें कोई भी CONVECTION या ग्रिल सेट नहीं करते हैं। इन सभी क्विक कुक बटन के लिए सिर्फ इसे प्रेस करें और स्टार्ट बटन दबा दें। वैसे ही केक पे प्रेस करें, पहले इसमें ग्राम आते हैं, फिर आप स्टार्ट बटन दबा दें। कैंसिल करने के लिए स्टॉप बटन दबाएं, फिर आप पिज़्ज़ा वाले बटन दबा सकते हैं। देखिए 150 आया है, उसे स्टार्ट कर दें और 300 से साढ़े चार सौ इतने ग्राम के पिज़्ज़ा बन सकते हैं। देन स्टार्ट बटन दबाएं, फिर आप इसे कैंसिल करके नेक्स्ट प्रोग्राम में जा सकते हैं जो कुकीज़ वाला है। कुकीज़ को जब प्रेस करते हैं उसके बाद हम स्टार्ट बटन दबा करके इसे स्टार्ट कर सकते हैं। कैंसिल करने के लिए स्टॉप बटन। फिर नेक्स्ट बारबेक्यू, जिसमें हम रोस्टिंग करते हैं, इस पे हम टेम्परेचर सिलेक्ट कर लेते हैं। वेट डिफ्रॉस्ट का मतलब होता है फ्रीजर से हम जब कोई सामान निकालते हैं उसको डिफ्रॉस्ट करना हो तो उसको सिलेक्ट करें, फिर स्टार्ट बटन दबा, कैंसिल करने के लिए स्टॉप बटन। नेक्स्ट जो है वो रीहीट बटन है। आई होप आपको थोड़ा सा समझ में आया होगा। अब टाइम सिलेक्ट करने के लिए एक मिनट से लेके टेन मिनट तक इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे जिस पे मैंने उंगली रखा है उस पर वन टू नाइन मिनट के लिए सिलेक्ट होता है। नेक्स्ट आप इसे टेन को सिलेक्ट करते हैं तो ये ग्यारह हो जाता है, मीन्स ग्यारह मिनट के लिए। उसी तरह से एक सेकेंड को जब हम प्रेस करते हैं तो ग्यारह मिनट एक सेकेंड हो जाएगा। दस सेकेंड को हम प्रेस करेंगे तो ग्यारह मिनट ग्यारह सेकेंड का हो जाएगा। फिर आप स्टार्ट बटन प्रेस कर दें। कैंसिल करने के लिए स्टॉप बटन। अब नेक्स्ट बटन है Microwave पावर लेवल, जिसे जब हम एक बार प्रेस करते हैं तो पी हंड्रेड टाइम्स आता है। Next P ninety, next eighty, next seventy, next sixty, next P fifty, जिसे हम एक से छः बार क्रमशः प्रेस करेंगे तब आएगा।
उसी तरह पी फोर्टी से पी ज़ीरो ज़ीरो तक आते हैं। उसको सिलेक्ट करने के बाद आप स्टार्ट बटन को प्रेस कर लें, कैंसिल करने के लिए स्टॉप बटन। आप मेरे चैनल पे जुड़े रहें, जिससे आपको बहुत सारी रेसिपीज़ मिलेगी और यूज़ करना आपको अच्छी तरह से आ जाएगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा है। ये वाला माइक्रोवेव मेरा पुराना वाला है। बहुत सारी रेसिपीज़ इस माइक्रोवेव में मैंने बनाया है। आप मेरे चैनल पे जाइए और सर्च बटन से आपको बहुत सारी रेसिपीज़ मिल जाएगी। आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, जिसमें ये माइक्रो ओवन यूज़ किया गया है। तब तक के लिए take care and thanks for watching.